हेलो फ्रेंड वेल्कम टो माई चैनल जागरती आट एंड क्राप्ट आज हम दिवाली इस पेसर में लाए हैं आपके लिए दिया इस्टेंड इसके लिए हमको जरूरत होगे कुछ इस तरह के स्पार्कल सीट सीडी सीडी ना हो तो कार्डबोर गोल सरकल में कट किये हुए और इस तरह के कार्डबोर रोल जो आते हैं वो जो हमको ज़्यदा तर फॉलिंग पेपर में मिलते हैं तब से हम पहले हम सीडी से थोड़ी बड़ी इस तरह से स्पार्कल सीड को कट कर लेंगे नीचे हमने सीडी नहीं कार्डबोर को कट करके लगाया है उपर हम सीडी वेस करे चीट कर दो में लगा exercice से थोड़ी सी बड़ी कट की है उसके उपड़ां расп Happiness सार्पार्ट सीइन में आप देख सकते हैं और स्विल कर देंगे enille मस रूपर दोड़ा सीट हैं आपते वृ Bryce कासी सार्पारे सरी और करी pride इसे बना रहा है, इसी तरह आप लोग भी अपने बच्चे के साथ इस तरह के रेक्रेटिव आइटम बना सकते हैं और बच्चे इसको बहुत इंजॉय करेंगे, हमारे पास जो रोल है उस पर हमने सिल्वर स्पार्कल सीट को रैप करने के लिए कट कर लिया है, पहले मैंने उ इसको नाप लिया कि वो कितना बड़ा है, उसके कॉर्डिंग पेपर कट कर लिया, अब मैं उसको लगाऊंगे, हमारे वर्क को देखके ही हमारा बेटा भी मेरे साथ इंजॉय कर रहा है और इस तरह से बना रहा है, और एक साथ हमारा इस तरह से दो इस्टैंड बनके रेड तो लगाए पे हमने फपरकर सीट है उसको लगाया और उपर हम सीडी लगा रहे हैं, इसके लिए हम लोगन यूज़च कर रहे है आगर आपके पात लूगन न हो तो आप जो है अज़ा फैब्रिक गलू का भी यूज़च कर सकते हैं डेक ट्रूरेश्चन के लिए हम इसस स्टों फगरा हैं चो अभी स्टों जाएदा चोटे है तो मैं थोड़े बड़े स्टों तरह के इसलोगा तो थोड़ी थोड़ी दूर पी ऑशाथ हमारा बेटा भी को इंज्वाई करर रहा है और आप भी अपने बच्क के साथ बनाएंगे तो बच्चे भी इसको बहुत इंज्वाइग करेंगे निचे भी मैं कुछ इस्टोन से इसको डेकोरेट कर रही हूँ आप देख सकते हमारा इस तरह से बन गया है अब हमारे पास कुछ पल भी हैं जिसे मैं स्टोन के बीच में लगा रही हूँ कि इस तरह से मैं इस तोन खे बीच में एक पर लगा रही हो हमाई पास वल चैने जिसे बने हैं जु ऐसे टम्र्वा ओंध कि साहता से मैं ने इस तरह से इसमें लगा दिया है और निचे की तरभ हम लूसके सहेता पहलि इसमें मोठी लटका रहे हैं बहुत आसानी से मोती पे हलका सा ग्लू गन से हम सॉरी ग्लू गन से ग्लू लगाके और उसके बाद धीरे से इस वॉल चैन में हम लगा दे रहे हैं और इससे यह और खुशुरत लगेगा अब हमारे पास कुछ काच के टुकड़े हैं जिसको मैं इस पे लगा रहे हूँ काँच के टुकड़े मैं इसलिये लगाती हूँ कि जब इसमे लाइट या दिया हम जलाएं तो उसका रोट रिफ्लेक्षन की वज़ällen से ये काँच की टुकड़े बहुत अच्छी लाइट फेकते हैं इसलिए मैं अपने दिया में या पिर दिया इस्टेंड में कांच की टुकड़े लगाना प्रिफर करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है आप देख सकते हैं इसकी ऊपर इस तरह से एक नॉर्मली मार्केट में कैंडल स्टेंड मिनिता है उसको रख सक्के हम जला सकते हैं या फिर डारेक्ट आप दिया रखके भी जला सकते हैं मैं इसको चिपकाने वाली नहीं हूँ क्योंकि दिवाली के बाद मैं इसे किसी अन्डेकरेटिव आइटम में यूज़ करूंगी छोटे-छोटे प्लांट रखके या फिर कुछ भी रखके आप चाहें तो चिपका सकते ध्यारै खेली को एडिये माया कर चोटेश एक बाद में बाद में यूज़ को प्लाइब कोनी केंट के मैं इसे चाहें जायाओ एड़ राहूज को प्लाइब कर दो चाहें प्लाइब केंवालना थाया याय।